इजूकेशन के फील्ड से नहीं हूँ, मैं एक कलकार हूँ, एक आर्टिस्ट हूँ, एक क्रेटिव इंसान हूँ और आप लोग बहतर जानते हैं एजूकेशन के बारे में, इतने साल से आप एजूकेशन चला रहे हैं पिछले कुछ साल से मेरा अनुभव हुआ है, चूँके मैंने कुछ फिल्मे की हैं, एक फिल्म थी तारे जमी पर, और अभी हाली में मेरी जो फिल्म आई है, त्री इडिएट्स, ये दोनों फिल्में एजूकेशन के टॉपिक पर हैं, तो लहाज़ा इस वज़े से मैंने सही बोल रहा हूँ, घलत बोल रहा हूँ, लेकिन मेरे कुछ विचार हैं जो मैं आपके सामने रखना चाहूंगा, एजूकेशन से जो, जिनका संबंद है, और वो ये के सबसे पहले तो हर बच्चा खास होता है, ये मैंने डिस्कवर किया अपने, रिसर्च में हर बच्चा खास होता है, हर बच्चे में हमारी तरह, आपकी तरह और हमारी तरह, हर बच्चे में कुछ नकुछ काबलियत होती है, कुछ नकुछ कमजोरी होती है, मुझ में भी कमजोरी है, काबलियत है, आप में भी कुछ नकुछ काबलियत और कमजोरी है, और हर बच्चे में कुछ न या दिल चाहता है, उसे किस चीज में खुशी मिलती है? वो हमें उसको help करना है कि हम उसको ढूंड सके और उसमें हमें support करना है और जो उसकी कमजोरी है उसमें हमें उसको support करना है मुझे अक्सर education institutes मुझे बोलते हैं कि हम हमारे school में सारे बच्चे पास होते हैं कितने बच्चे खुश है सबसे बड़ा सवाल मेरा ये है harmony of a children are happy और वो जो happiness quotient है वो मेरे लिए सबसे एहम है क्योंकि देखिए पढ़ाई लिखाई तो हम सीखी लेते हैं जब मुझे कोई चीज सीखनी होती है तो मैं कुछ न कुछ करके सीखी लेता हूँ टेस्ट स्क्रीनिंग जिसको हम कहते हैं जिसमें कि हम audience जैसे आप लोग है उनको बलाते हैं फिल्म दिखाते हैं उनसे पूछते हैं कि फिल्म कैसी लगी ऐसे एक टेस्ट स्क्रीनिंग हमने किया था बंबई में एक factory में कारीगर लोग काम करते हैं तो करीब 25-30 कारीगर आये थे उस स्क्रीनिंग में स्क्रीनिंग के बाद उनका एक कारीगर था उसने मुझसे एक सवाल पूचा उसने मुझसे ये पूचा आप लोगने फिल्म देखी है Three Idiots उसमें उसने मुझे एक सवाल पूचा जो बहुत कमाल का सवाल था उसने मुझे ये सवाल पूचा के सर पिच्चर के अंत में हमें पता लगता है के आप तो रंचोड़दास थे ही नहीं रैंचो तो थे ही नहीं आप तो certificate तो आपको मिला नहीं वो तो जावेज जाफरी को मिल गया तो आप इतने बड़े scientist कैसे बन गए इतने बड़े patents, 400 patents, जापानी लोग आपके पीछे पड़े हैं तो आपको certificate तो मिला नहीं तो आप इतने बड़े scientist कैसे बन गए बहुत ही एहन सवाल है ये, बहुत ही important सवाल है और ये जो मद्दा है उसके हाट में जाता है कि जब मैं exam के लिए रट के जवाब देता हूँ और वो जवाब में मुझे number मिलते हैं और मैं पास हो जाता हूँ तो मेरे हाथ में एक परचा आता है जो मुझे कहता है कि मैं बड़ा लिखा हूँ लेकिन वाकई मैं बड़ा लिखा हूँ या नहीं यह अभी तक मुझे को शोर मालूम नहीं है लेकिन जब आप knowledge चाहते हैं कि आपको मिले विद्या मिले आपको तो फिर वो कागज का माइने कुछ होता नहीं है तो मैंने उसको जवाब में दो सवाल पूछे मैंने बोला उसको के भाईया आपको क्या लगता है मैं अच्छा एक्टर हूँ उसने बोला हाँ देज भर में आप सब लोग मानते हैं आपको आप अच्छा एक्टर है मैंने उससे का के भाईया मेरे पास कोई अच्छे cutter है, आपके जो boss मुझे बताते हैं कि आप उनके main cutter है और आपकी बड़ी इज़त करते हैं वो आपके अपास कोई परचा है, certificate है जो मुझे बताता है कि आप cutter हो उसने मुझे बहुत नहीं सर तो मैंने मुझे बहुत आपका जवाब आपको इधर ही मिल गया education is beyond marks, education is beyond grades, education is what you learn और मेरी इच्छा है कि हिंदुस्तान में हम education को इस नजरिये से देखें कि हम अपने बच्चों को वाकई शिक्षा दें और शिक्षा हम खुशी से दें क्योंकि शिक्षा में सिर्फ ग्यान नहीं होता शिक्षा में एक और चीज मिली रही होती है वो यह है कि हम अपने बच्चों को develop करते हैं as human beings आगे चलके वो जिंदगी में अच्छे इंसान बने आगे चलके वो अपने पैरों पे खड़े रह सके आगे चलके वो इज़त की जिंदगी जी सके आगे चलके वो दूसरों के बारे में ध्यान रखे आगे चलके वो किसी के चहरे पे मुस्कराहाट ला सके आगे चलके वो किसी की मदद कर सके This is what we should develop of our children यह मेरी feeling है मैं जहां भी देखता हूँ यह मेरे साथ भी हुआ है जब मैं छोटा था जब से हमारे बच्चे छोटे होते हैं जब से बच्चे पैदा होते हैं बच्चा घर आता है हम बच्चे को बूछते हैं भई मार्क्स कितने मिले हैं फुरस्ट आय के सेकң्ड आय औरे सर निया डांट पढ़ती उसको कि जो भूता है। मैं टेंट आय तो हलात ही बड़ी हो जाती है बच्चे को लगता है यार यह फॉष्ट आना बड़ा जरूरी है उसको रेस में हम पुछते हैं तुम रेस में फर्स राइक एक सेकंड राइ उसमें हम उसको बचपन से जबसे वो केजी लोवर केजी में होता है जब लोवर केजी में रेस होती है चमचा मू में लगाके उसमें नीबू डलके भागते है उसमें भी हम बचचे को बुशता है रह बच्चे को लगता है क्यों बड़ा ज़रूरी है मेरे पेरिंट्स मुझे एक ही सवाल पुशता मैं फरस्ट आय के नहीं उसके जहन में यह बात बैड जाती है कि मेरेको अवल आना है मेरे को compete करना है मेरे को बाकी लोग से आगे निकलना है teachers भी यही सवाल उसको पूछते हैं आम तोर पे मेरे साथ हुआ है होता क्या है कि जब वो बच्चा 21 साल का होता है तो वो बड़ा selfish हो जाता है और उसको selfish हमने बनाया है हमारे system ने बनाया है वो अपनी बारे में सोचता है और किसे के बारे में नहीं सोचता है क्योंकि यह हमने उसको train किया है बच्पन से बच्पन से हमने उसको यही train किया है कि बेटा तुम पहले आना बाकी सब लोग को भूल जाओ तो जब वो नौजवान बनता है तो उसका नजरिया सुसाइटी की तरफ यही हो जाता है कि भाईया मुझे आगे बढ़ना है by hook or by crook I must succeed I don't care about anybody else मेरा यह दिल कहता है मेरा यह दिल चाहता है कि अगर हम जितने यहां parents हैं adults हैं youngsters हैं जो कल जाके parents बनेंगे अगर हम अपने बच्चों को ये सीख दें जब वो छोटे हैं जब वो घर आये हम उसको ये सवाल पूचें यह नहीं पूचें कि marks कितने मिले उसको ये पूचें कि बिटा आज तुमने किस की मदद की आज तुमने किसके चेहरे पे मुसकराहट लाई अगर हम उसको ये पूछें, तो उसको ये लगेगा, कि यार ज़रूरी ये है, मेरे परेंट्स मुझे हमेशा ये पूछते हैं, मार्क्स का तो अभी पूछते नहीं, वो मुझे ये पूछते हैं, कि भईया, तुमने किसको हेल्प किया आज? तो help करना लोगों को, लोगों के बारे में सोचना, लोगों के चेहरे पे मुसकराहट लाना, ये मेरे parents के लिए बड़ा important है psychologically वो इस चीज़ के साथ बड़ा होगा, school वो ही जाएगा, बढ़ाई लिखाई वो ही करेगा वो उसका नजरिया थोड़ा बदल जाएगा, जब वो नौजवान, जब वो बच्चा नौजवान बनेगा, 21 साल का होगा और सारे बच्चे उस उमर के जब 21 साल के होंगे, हमारी society चेंज हो जाएगी क्योंकि तब हमारी society में ऐसे नौजवान होंगे, जो खुद के बारे में नहीं सोच रहे हैं, दूसरों के बारे में सोच रहे हैं तो मुझे लगता है कि सबसे बड़ी चीज़ जो हमारे education system में मैं देखना चाहूंगा जो मैंने अपने school life में नहीं देखी, कि हमको ये एहमियत इस पर दी जा रही है, कि हम अपने आसपास के बच्चों को कितना help कर रहा है ये एक बहुत बड़ी तबदिली अगर आ जाए, तो मुझे लगता है कि हमारा देश बहुत सुदर सकता है, बहुत बदल सकता है